हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग आज 2018 के लिए सभी पोस्ट के लिए, सभी ग्रेड पे की जो पोस्टें हैं उन सब का एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखेंगे क्या रह सकता है। और बच्चे ये मेरे हिसाब से लास्ट मैं अपने हिसाब से प्रेडिक्ट कर रहा हूँ आपको, और एक हफ्ते के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, हो सकता है कि ये आपकी कुछ मदद करे। मैं एक बार फिर से आपको ये बोलूँगा कि कभी भी आप पोस्ट प्रेफरेंस जो है किसी एक पर्टिकुलर आदमी की बात सुन करके या किसी के कहने पर नहीं भरोगे और आपको भरना भी नहीं चाहिए। आप चीज़ों को, आपके पास अभी भी एक हफ्ता का टाइम है, आराम से अपनी रिक्वायरमेंट देखिए, अपनी समझ, अपने दिमाग का इस्तेमाल करिए और किसी के बिना किसी बहकावे में, किसी के बिना कहे हुए आप चीज़ों को समझ करके ही अपनी पोस्ट का प्रेफरेंस भरना, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो मैं अपने कुछ पॉइंट्स आपको समझाना चाहता हूँ, रखना चाहता हूँ। काफ़ी लोगों के मैसेज थे कि एक बार आप 18 के लिए भी लास्ट बता दो एक बार कि क्या रह सकती है, ताकि हम अपना डिसीजन कर सकें पोस्ट प्रेफरेंस के लिए। देखिए, मेरे जब से डेढ़ महीने से जब से मैंने चैनल ये बनाया है, तब से लोगों के जो कमेंट्स के मैं रिप्लाई करते आ रहा हूँ, उससे कुछ चीज़ें निकल के सामने आई है। मैं वो फैक्ट आपके सामने रखना चाहता हूँ, हो सकता है कि कुछ आपको मदद मिले। देखिए, सबसे पहली चीज़ जो समझ में निकल के आई है कि सबसे ज़्यादा जो लोग वरीयता दे रहे हैं, वरीयता मतलब होता है प्रेफरेंस जो रख रहे हैं लोग, वो होम स्टेट को ही रख रहे हैं, जिसमें आपको पहले से वैकेंसी है और जिनमें उनको लग रहा है कि मेरे को मेरा होम स्टेट मिल सकता है, तो लोग सैलरी से ज़्यादा, पैसे से ज़्यादा मैक्सिमम जो जनता का रुझान है वो होम पोस्टिंग की तरफ है। ये पहला चीज़ जो निकल के मेरे दिमाग में आया है कमेंट्स का रिप्लाई करने के बाद। दूसरी बात कि जो कम ग्रेड पे वाली जॉब है, ये मैं पहले इसलिए भी डिस्कस कर रहा हूँ कम ग्रेड पे वाली, क्योंकि सबसे ज़्यादा मैसेज मेरे को इसी के रिगार्डिंग ही मिला है। तो जो कम ग्रेड पे की जॉब है, मतलब 2800 और 2400, इसमें C B D T T A जो है 2018 में इसका काफ़ी ज़्यादा हो हल्ला है, इस बात को आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और C B D T T A सिर्फ पूरे इंडिया की नहीं, सिर्फ नॉर्थ की बात कर रहा हूँ मैं, नॉर्थ इंडिया की बात कर रहा हूँ। तो इसकी जो डिमांड है वो 2800 से भी ऊपर इस समय चल रही है, जो मैंने अभी तक रिप्लाई किया है और जो मुझे समझ में आई है बात। बात करते हैं तीसरी कि जॉब लोकेशन में जो सबसे ज़्यादा डिमांड में है वो है दिल्ली, वो हर बार ही रहता है और इस बार भी वही है। दिल्ली के अलावा यूपी, राजस्थान, पटना और इसके अलावा हरियाणा, चंडीगढ़, इनकी ज़्यादा डिमांड है। जो मैंने स्टेट लिखे हैं सबसे ज़्यादा लोग इन्हों इन्हीं की ही मांग करे हैं, जबकि साउथ या उधर के स्टेट में डिमांड कम रही है लोगों की। तो ये भी आप, इससे भी कुछ आपको हेल्प मिले तो ये भी डेटा आप देख सकते हो, इसको इस्तेमाल कर सकते हो प्रेफरेंस करते वक्त आप। अच्छा, हम बात करें कि अच्छी पोस्ट में जिसमें जॉब लोकेशन का थोड़ा इशू रहता है, जैसे मान लीजिए कि आप एक एग्जांपल मैं ले लेता हूँ आपके सामने, एक्साइज इंस्पेक्टर जिसकी वैकेंसी ज़्यादा है 2018 में, और उसमें जो लड़का इस छियालीस सौ ग्रेड पे की लास्ट रैंक पर था, लास्ट कट ऑफ पर है, तो पोस्ट मतलब सैलरी अच्छी है, लेकिन वो उसको स्किप करके लोअर ग्रेड पे लेने की सोच रहा है बिकॉज ऑफ जॉब लोकेशन की वजह से कि उसको साउथ में या किसी दूसरे स्टेट में जाना पड़ सकता है, है ना। तो जॉब लोकेशन की वजह से ही लोग बड़े ग्रेड पे की जो जॉब है उसको भी स्किप करना चाह रहे हैं। इसमें डबल ए ओ भी आ रहा है, डबल ए ओ का वर्क नेचर भी बहुत बड़ा इंपैक्ट डालेगा, जिसका कट ऑफ पर असर पड़ेगा। मैं आपको बताऊंगा आगे कट ऑफ में क्या रहेगा इस पर। देखिए, अब हम एक जो बहुत इंपॉर्टेंट बात निकाल रहे हैं, पांचवी बात, उसको ध्यान से समझना कि जो छियालीस सौ की जो पोस्टें हैं, जितनी भी पोस्ट हैं, उसमें जो दिल्ली वाली जितनी भी पोस्ट हैं, जिनमें दिल्ली बेस्ड जॉब है, उनकी डिमांड छियालीस सौ में सबसे ज़्यादा है। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर है ही वो, क्योंकि वैकेंसी बहुत कम है, लेकिन हम बल्क की वैकेंसी देखें जो छियालीस सौ में जो ज़्यादा वैकेंसी होती है, उनमें भी जो दिल्ली बेस्ड है उनकी सबसे ज़्यादा डिमांड है, लोग सबसे पहले उसको ही रखना चाह रहे हैं। ऐसा नहीं कि छियालीस सौ में एक्साइज है या कोई और दूसरी पोस्ट है तो उसको लोग पहले ऑप्ट करना चाह रहे हैं, सबसे पहले प्रेफरेंस में वो लोग जिसमें श्योरिटी है दिल्ली की वो रखना चाहते हैं, ठीक है। बयालीस सौ का मैं फिर बता देता हूँ, बयालीस सौ में लोग डिविजनल अकाउंटेंट जो पोस्ट है, देखिए तीन पोस्टें हैं बयालीस सौ की, एक तो डिविजनल अकाउंटेंट है, एक एन आई ए में सब इंस्पेक्टर है और एक दूसरा आपकी पोस्ट है असिस्टेंट या सुपरिटेंडेंट की पोस्ट है। तो इन तीनों में डिविजनल अकाउंटेंट की ज़्यादा डिमांड है और ये छियालीस सौ की एक्साइज से कट ऑफ ऊपर जाएगी, इसको आप मान के चलना, ठीक है। और उसका दूसरा रीज़न ये भी है कि इसकी होम पोस्टिंग या इसकी ऑफिसेज जो होते हैं, मैंने बता रखा है डिटेल में, आपको ये रीज़न पता है इसका। तो एक ये भी कंक्लूजन निकल के आया है। Twenty eight hundred grade pay की जितनी भी जॉबें हैं, चाहे आप ऑडिटर की बात करो, चाहे आप अकाउंटेंट की बात करो, इसमें सबसे ज़्यादा लोगों ने मुझे कमेंट सी जी ए अकाउंटेंट के बारे में कहा है कि सी जी ए मुझे मिलेगा अट्ठाईस सौ ग्रेड पे है। उसका कारण ये है, सबसे बेस्ट जॉब तो सी ए जी है अठारह सौ अट्ठाईस सौ में, लेकिन उसका पहले से स्टेट नहीं पता है ना, और इस कारण से लोगों के दिमाग में दुविधा है। दूसरा ये है कि सी जी ए का मिनिस्ट्री में पोस्टिंग होती है, तो लोगों को लगता है कि हम एक बार मिनिस्ट्री में दिल्ली आ सकते हैं, तो इस वजह से लोगों की अट्ठाईस सौ में सबसे ज़्यादा कमेंट जो आए हैं वो सी जी ए को लेकर ही आए हैं। सी जी डी ए को अट्ठाईस सौ में सबसे नीचे रखने की बात हो रही है, रीज़न है श्योरिटी नहीं है जॉब लोकेशन की। और मैं आपको जो लास्ट वाला लिखा हूँ कि C B T T T A Delhi और नॉर्थ, मतलब टी ए दिल्ली और नॉर्थ कितने नंबर पर मिलेगा, आप कितने स्कोर किए हो, ये आपको कोई नहीं बता सकता, इसको दिमाग में रख लीजिए। हो सकता है कि आपको पाँच सौ पाँच सौ साठ पर भी मिल जाए या आपको पाँच सौ सत्तर मिले, ये कोई श्योरिटी नहीं कर सकता, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो कमेंट मेरे पास है वो टी ए दिल्ली के लिए ही है, सी बी डी टी के, है ना। तो यार ये कुछ मेरे निकले हैं और कट ऑफ देख लेते हैं क्या एक्सपेक्टेड रह सकती है मेरे हिसाब से। तो पहले मैंने छियालीस सौ ग्रेड पे को पकड़ा है क्योंकि इसमें ज़्यादातर वैकेंसी है आपकी और मैक्सिमम लोग इसको पहले रखते हैं। तो छियालीस सौ में सबसे पहले मैं बता दूँ आपको कि जो सबसे कम कट ऑफ जाएगी आपकी वो एक्साइज की ही जाएगी, ये सब जान रहे हो, और वो 570 के अराउंड रहेगी, पाँच सौ अड़सठ भी हो सकती है, एक दो नंबर का फ़र्क रहेगा। ओबीसी की 550, एससी की 510, एसटी की 490, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा कि यूआर की इतने के रेंज में रहेगी, एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है। और अगर आप कट ऑफ के लास्ट रैंक पे होते हो या इस मार्क्स के आसपास होते हो तो आप ये मान के चलना कि आपकी जो पोस्टिंग या आपकी जॉब लोकेशन जो होती है वो नॉर्थ इंडिया थोड़ी मुश्किल होती है, थोड़ी क्या मुश्किल ही है, क्योंकि मैक्सिमम लोग नॉर्थ में ही जो टॉपर होते हैं वो प्रेफर करते हैं, तो आपको साउथ में ही पोस्टिंग लेने का मिलता है आपका। तो ये चीज़ें हैं, आप छियालीस सौ को देख के समझ सकते हो। बयालीस सौ की तीन पोस्टें हैं, मैंने बताया था आपको, एक है डिविजनल अकाउंटेंट, एक है आपका एन आई ए में, और तीसरा है सुपरिटेंडेंट की पोस्ट है। इन तीनों में मैं आपको बता दूं कि तीनों ही जैसे सुपरिटेंडेंट है, ये भी दिल्ली ही बेस्ड है आपकी, और आपकी डिविजनल अकाउंटेंट में एक्स वाई सिटी में भी पोस्टिंग होती है, तो डिविजनल अकाउंटेंट इससे ऊपर ही जाएगा। दो तीन नंबर आप मान के चलना कि ये ऊपर ही रहेगा इससे। तो पाँच सौ तिहत्तर से पाँच सौ पचहत्तर मेरे हिसाब से रह सकता है ये। हो सकता है कि पाँच सौ बहत्तर पे भी आपको वो मिल जाए, एन आई ए मिल जाए, वो कोई इशू नहीं है आपका। क्योंकि देखो यार एन आई ए वगैरह जो है उसके लिए कुछ बंदे डेडिकेटेड होते हैं जिनको वो चाहिए। सी बी आई सब नहीं, कुछ लोग का दिमाग में पहले से ही रहता है कि मेरे को यही डिपार्टमेंट ज्वाइन करना है, तो वो वो बंदे होते हैं, उनका आप माइंड चेंज नहीं कर सकते। लेकिन जहाँ पर बल्क बल्क में वैकेंसी होती है वहाँ पर सारा फैक्टर चेंज होता है। ओबीसी की पाँच सौ तिरपन से पाँच सौ पचपन, शेड्यूल कास्ट पाँच सौ तेरह से पाँच सौ पंद्रह के रेंज में, और एसटी रहेगा चार सौ तिरानवे से चार सौ पंचानवे के रेंज में बयालीस सौ ग्रेड पे में। बात कर लेते हैं हम अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की। अट्ठाईस सौ ग्रेड पे में फिर मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, सी जी ए अकाउंटेंट को लोग ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं, वरीयता दे रहे हैं, और सी जी डी ए को सबसे नीचे लोग रख, रख रहे हैं अपने जो भी है। बाकी आपको कहाँ कैसे सेट करना ये अपना खुद सोचिएगा, कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है आपका। तो अनरिजर्व में पाँच सौ पचपन के आसपास जाएगा, एक आध नंबर ऊपर नीचे मान सकते हो आप। ओबीसी में पाँच सौ पैंतीस के अराउंड रहेगा, एससी का चार सौ पचासी के आसपास रहेगा और एसटी का चार सौ पैंसठ के आसपास, ठीक है। तो ये कट ऑफ रहेगी अट्ठाईस सौ के आसपास। और अट्ठाईस सौ में फिर बोल देता हूँ, जिनमें स्टेट वाइज पहले से है या जिनको स्टेट वाइज का लग रहा है वो लोग अपना प्रेफरेंस ऊपर रख रहे हैं। और एक चीज़ बता दूँ मैं आपको कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन में जो आपका अकाउंटेंट की पोस्ट है, इसमें होम चांसेस, होम पोस्टिंग के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, वैकेंसी भी ठीक ठाक रहती है और इसकी पोस्टिंग लगभग हर जगह है। और इसका एलोकेशन चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप पे आप ज्वाइन कर लेना, मैं वहाँ पर शेयर कर दूँगा। बात कर लेते हैं चौबीस सौ ग्रेड पे की। तो चौबीस सौ ग्रेड पे की दो पोस्टें हैं, वैसे तो तीन पोस्टें हैं आपकी जो यूडीसी है, लेकिन यूडीसी का उतना ज़्यादा मैं बताता हूँ क्यों नहीं इम्पैक्ट पड़ेगा, बताता हूँ मैं आपको आगे। तो दो चीज़ें हैं जो ज़्यादा वैकेंसी कवर की, दो पोस्टें हैं जो ज़्यादा वैकेंसी कवर की है, T A C B D T, T A C B I C. Unreserved के लिए पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास का ये मतलब नहीं कि पाँच सौ पचपन आपके आ गए तो आपको नॉर्थ या दिल्ली या पाँच सौ साठ मिल गया, ये मैं कह रहा हूँ नॉर्थ का मैं नहीं कह सकता। और ये आप देख लीजिएगा, आप ले सकते हो, कोई ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा पाँच सौ साठ में, लेकिन जिस तरह के कमेंट मुझे मिले मैं बस उसको लेके बता रहा हूँ आपको, कोई ऐसा नहीं है। वैसे पाँच सौ पचपन भी अच्छा स्कोर है और टीए का कुछ ऐसा नहीं है, पता नहीं क्या लोगों के दिमाग में ऐसे चल रहा है, वो उनकी सोच है अपनी। जो कमेंट आया मैं उसको लेके बात कर रहा हूँ। ओबीसी की पाँच सौ तीस, चार सौ अस्सी एस सी की, एस टी की पाँच सौ साठ, चार सौ साठ, इसके आसपास रहते हो आप तो आपको एक दो तीन नंबर ऊपर रहने थे इस पर आपको मुंबई, बैंगलोर ये मिल जाता है। बाकी इस एग्जैक्ट कट ऑफ पे आपको हार्ड पोस्टिंग, मतलब जैसे जो साउथ के चेन्नई हो गई, फिर इधर कुछ और स्टेट में जहाँ पे लोग जाना नहीं चाह रहे हैं वहाँ पर आपको ये पोस्टिंग मिलने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि इसकी पोस्टिंग रैंक के हिसाब से होती है और जिसमें रैंक के हिसाब से होगी टॉपर अपना पहले होम स्टेट भरते हैं। और ये भी ध्यान रखिएगा कि सारे के सारे आपके नहीं हैं दिल्ली, लेकिन मैक्सिमम जो भीड़ है वो नॉर्थ की ही है।
और T A C B I C T A C B I C का तो ये भी है कि लोग इसको भी अब होम स्टेट के लिए रख रहे हैं, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है बिकॉज इसमें जो नया रिक्रूटमेंट रूल है जिसकी वजह से प्रमोशन स्लो है, थोड़ा सा ये भी है। लेकिन कुछ लोग जिनको पोस्टिंग चाहिए, सिर्फ घर में ही रहना है, वो लोग इसको भी ऊपर रख रहे हैं कि सपोज़ करिए किसी के 560 हैं और उसको डर लग रहा है T A C B D T का भी, और उसको बाकी डिपार्टमेंट में भी थोड़ा सा लग रहा है ऊपर नीचे, सी बी आई सी देख ले रहा है अगर वो घर में ही रहना है उसको। कुछ बहुत सारी दिक्कतें होती हैं घर में रहने के, होम पोस्टिंग के, सबके अपने अपनी कहानी है। तो मेरे हिसाब से अनरिजर्व की 545, ओबीसी की 525, एससी की 475 और एसटी की एक दो नंबर आप मान सकते हो एससी में ऊपर नीचे, एसटी की भी मान सकते हो इतना, 475 है तो चार सौ सत्तर जा सकती है, एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, बाकी इतने ही की रेंज में रहेगी इसकी कट ऑफ, है ना। और हम बात कर लेते हैं यूडीसी वाली। देखो यार यूडीसी की जो कट ऑफ रहेगी ना वो इसके और उसके बीच में ही रहेगी, या लगभग लगभग वो भी आपकी T S C B D T के आसपास ही रहेगी, है ना। तो आप मान के चलना कि अपर डिवीज़न क्लर्क जी जो पोस्ट है उनकी भी कट ऑफ कट ऑफ लगभग लगभग इसी के अराउंड रहेगी T S C B D T, क्योंकि ज़्यादा वैकेंसी नहीं है आपकी, और इसी कारण से आप इसको इतना ही मान सकते हो, ठीक है। और इसको लोग ऊपर रखेंगे, ये भी ध्यान रखिएगा कि यूडीसी की जो पोस्ट रख रहे हैं लोग वो T A C B D T के बाद यूडीसी रखेंगे और यूडीसी के बाद T A C B I C रखेंगे, ये रखने का ऑर्डर है। बात कर लेते हैं J S O. J S O की बात कोई नहीं किया अभी तक, है ना, और जे एस ओ का बड़ा ही दिक्कत है। देखिए जे एस ओ को सबसे पहले वही लोग ऑप्ट करेंगे जो अनरिजर्व में जिसकी एज थर्टी या थर्टी टू प्लस है, पहला तो रीज़न ये। दूसरा ये भी है आपका कि जिनको एकदम लो ग्रेड पे की जॉब मिल रही है, जैसे T S C B I C मिल रही है और उसको उसमें भी होम स्टेट नहीं मिल रहा है, या किसी और छोटी ही ग्रेड पे की जॉब में उसको होम स्टेट नहीं मिल रहा है, उसको बाहर ही जाना है। तो जब उसको बाहर ही जाना है तो क्यों ना वो फिर जे एस ओ लेकर के ग्रेड पैसा तो सही रहेगा ना इसमें, क्योंकि बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है तो, और ऊपर से इसमें आपको टी ए मिलता है, आपको मतलब डेली का आपका टूर का मिलता है, आपका अलाउंस अलग से मिलता है, तो पैसा इसमें ठीक है, तो इसको लोग तब ऑप्ट करेंगे। वरना इसका जो प्रेफरेंस लोग रख रहे हैं इसको लोग सी जी डी ए के नीचे रख रहे हैं, जिनको सब मिलने की चांसेस है, मतलब सी जी डी ए भी मिलना चाह रहा है जिसको मिल जाएगा, वो लोग इसको भी इसको सी जी डी ए के नीचे रख रहे हैं। और T S C B D T तो ऊपर चल ही रहा है अगर नंबर अच्छे हैं तो आपके। अगर T S C B D T north नहीं मिल रहा है तो लोग फिर जे एस ओ को ऊपर रख रहे हैं। तो इसकी वजह ये है कि जे एस ओ का जो नेचर है वर्क का वो फील्ड है और डोर टू डोर सर्वे होता है, इसमें फील्ड का ही काम है, तो इस वजह से लोग इसको थोड़ा नीचे रखते हैं। तो अनरिजर्व के लिए चार सौ छः सौ तीस के आसपास रहेगी, छः सौ पच्चीस भी हो सकती है, और वो डिपेंड कर रहा होता है आपका कि नेचर उसके ऊपर, लेकिन 630 इससे ऊपर मेरे हिसाब से नहीं जा सकती है। बहुत सारे लोग साढ़े साढ़े छः सौ भी कह देंगे आपको, लेकिन मेरे हिसाब से तो इतनी ही रहेगी। बहुत ज़्यादा खींच के गया वर्स्ट केस में तो 635 मान सकते हो आप। ओबीसी का 600 के आसपास रहेगा, एससी का 535 और एसटी का 510 के 535 और उसका एसटी का 510 के अराउंड कट ऑफ रह सकती है।
डबल ए देखो डबल ए का क्रेज गिरा है, इस बात को आप मान लीजिए, क्योंकि डबल ए के जब से लोगों ने जब ज्वाइन, देखो 2016 से ये वैकेंसी आनी चालू हुई और जब 2016 के लोग ज्वाइन किए इसको, तब लोगों ने इसके लूप होल्स या इसमें जो दिक्कतें आई वो शेयर करनी चालू करी और लोगों को मालूम चला कि इसमें फील्ड भाग दौड़ बहुत है इसमें, है ना। इस केस में लोग इसको थोड़ा सा अब कम रख रहे हैं। बाकी जिनको पैसा ही सबसे ज़्यादा टॉप प्रायोरिटी है वो सबसे पहले इसको रख सकते हैं, क्योंकि इसमें सैलरी बहुत सही है और इतनी सैलरी वाली कोई जॉब नहीं है, ये आपको पता ही है। और मैं बता दूं कि इस बार जो कट ऑफ आई है 2018 की, उसमें काफ़ी कम बच्चों को लिया है, तो आप कट ऑफ से सिर्फ 10 नंबर भी ऊपर हो तो आपके चांसेस बहुत सही है, मेरे हिसाब से तो मिल जाएगा। रीज़न है कि लोग इसको नीचे ही रख रहे हैं, पहले छियालीस सौ एक्साइज को भी लोग ऊपर रख रहे हैं दिल्ली के लिए, और बहुत सारे बंदे हैं जिनके मार्क्स अच्छे हैं और वो इसको नीचे रखना चाहते हैं बिकॉज ऑफ होम पोस्टिंग. और डबल ए का एक इशू ये भी रहता है कि आपको स्टेट एलोकेशन नहीं पता रहता पहले से और बाद में ही मिलता है। और अगर आप 16 का 17 का चेक करोगे तो इसकी पोस्टिंग जो होती है आप देख के आइडिया लगा सकते हो कि इसमें कितना बड़ा बड़ा एरिया कवर करना होता है टूरिंग में। तो कट ऑफ you are के लिए छः सौ पंचानवे, ओ बी सी के लिए ट्रिपल सिक्स के आसपास रहेगी, एक दो नंबर ऊपर नीचे मान सकते हो आप। एस सी के लिए छः सौ दस, एस टी के लिए पाँच सौ पंचानवे इसके आसपास रहेगी। बाकी आपकी क्या है क्वेरी, आपकी क्या दिमाग में है, आप कमेंट में लिख सकते हो। इनको देख करके, मेरी बातों को सुन करके किसी के भी बहकावे में आके आप पोस्ट प्रेफरेंस नहीं भरोगे, भरना भी नहीं चाहिए। मैं आपको हज़ार बार कह रहा हूँ बातों को। पोस्ट आपकी है, नंबर आपके हैं, नंबर नौकरी आपको करनी है, ज़िंदगी आपको जीनी है, तो आपको खुद एक बार बैठ के आराम से सोच करके ही भरना पड़ेगा। बाकी कोई मदद चाहिए आपको किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, टेलीग्राम पे मैसेज कर दीजिए। मेरी तबीयत कुछ दिन से ख़राब चल रही है, इस वजह से रेगुलर वीडियो नहीं आ पा रही थी और मैं अभी भी तबीयत ठीक नहीं है मेरी, फीवर बहुत ज़्यादा है, मैं कैसे करके वीडियो अपलोड शूट कर रहा हूँ। तो कोई नहीं, आप कर दीजिएगा, रिप्लाई नहीं करता हूँ तो परेशान मत होइएगा, पूरी कोशिश करूँगा जल्दी से रिप्लाई करने की।